So welcome back guys, let's start. अब हम स्टार्ट करेंगे accountancy का बेसिक फंडामेंटल्स। ओके, सो आज मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि इसके पहले आपने कभी accountancy नहीं पढ़ी है, इसके पहले लाइफ में आपने कभी accounts ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ा है। ये अज्यूम करके आज का मैं सेशन स्टार्ट करता हूँ। मैं आपको एकदम बेसिक से बताऊंगा कि accountancy क्या है, कैसे करनी है, इसके फ़ायदे क्या है, इसकी स्ट्रीम्स क्या है, ये कहाँ कहाँ यूज़ हो सकता है, इसके यूज़र्स कौन कौन है, इसके बेनिफिट्स क्या है, इसे कैसे बनाना है, ये सारी बातें हम देखेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है कि accountancy जो है वो प्रैक्टिकल है। accountancy मोस्टली प्रैक्टिकल है। इनफैक्ट हमारे एग्जाम्स में भी accounts में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ही आएंगे, 80 टू 90 मार्क्स के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएगा और बचा हुआ आएगा थियोरी। ठीक है, तो accountancy एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, इससे मोस्टली 80 टू 90% मार्क्स प्रैक्टिकल सवाल आते हैं और बचा हुआ 10 से 15-20 नंबर का इसमें से थियोरी आता है। ठीक है, लेकिन मान लो अगर मैं आपको एक बुक दे दूं how to ride a bicycle, ठीक है, साइकिल कैसे चलानी है, अगर मैं आपको ये बुक दे दूं 100 पन्नों की, आप वो पढ़ लोगे और बुक पढ़ के हो गया आपका, बुक बंद किया, आपने साइकिल ली और साइकिल चलाना स्टार्ट किया, ऐसा होगा क्या? नहीं। क्या होगा? आप धड़ाम से गिर जाओगे। क्यों? क्योंकि साइकिल चलाना एक प्रैक्टिकल चीज़ है, है ना। जब तक आप खुद पैडल मार के चलाते नहीं हो, एक दो बार गिरते नहीं हो, तब तक आप साइकिल चलाना नहीं सीखोगे, है ना। ऐसा नहीं कि बुक पढ़ लिया और साइकिल चलानी आ गई। Same goes with swimming. अगर मैं आपको एक 100 पन्नों का बुक दे दूं कि स्विम कैसे करना है, कैसे हाथ घुमाना है, कैसे पैर चलाना है, ठीक है, आ, सांस कैसे लेनी है, ये सारी एक बुक मैंने डिटेल में दे दिया और आपको एक 25 फीट के टैंक में कूदने को कह दिया, जंप लगा, तो आप तैर पाओगे क्या? नहीं। ठीक उसी तरह accounts है, भले ही accounts में एग्जाम में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हो 80 टू 90 मार्क्स के, लेकिन ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हम कब सॉल्व करेंगे? जब हमें इसकी थ्योरी पता हो, जब हमें पता है कि डेबिट किसे कहते हैं, क्रेडिट किसे कहते हैं, डेटर्स कौन होते हैं, क्रेडिटर्स कौन होते हैं, बिल्स रिसीवेबल्स क्या होते हैं, बिल्स पेएबल्स क्या होते हैं, डिस्काउंटिंग क्या होती है। जब हम ये सारी टर्मिनोलॉजी सीखेंगे, जब हम सारी थ्योरीज पढ़ेंगे, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स क्या होती है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होती, तब हमें एकदम प्रैक्टिकली इसे अप्लाई करते आएगा, है ना। तो इसीलिए हम स्टार्ट करेंगे थ्योरी से, basics देखेंगे कि accountancy क्या है, बुक कीपिंग क्या है, कैसे बुक्स मैनेज करनी है, कैसे हमको रिकॉर्ड करना है, ये सारी बातें हम एकदम बेसिक डिटेल्स में देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं accountancy से। ठीक है, ये हमारी नोट्स है, तो स्टार्ट करते हैं हम accountancy से।
आपको एक रजिस्टर बनाना, एक नोटबुक बनानी है जिसमें मैं जो भी लिखा रहा हूँ वो आपको लिखना है और जो भी क्वेश्चन आंसर्स हम सॉल्व करते हैं वो भी आपको उसमें लिखना है, ठीक है। तो accountancy पढ़ने के लिए हमें दो तीन बेसिक रिक्वायरमेंट है। एक है हमारे पास एक रजिस्टर होना चाहिए। सेकेंड है हमें कैलकुलेटर, हमारे पास एक कैलकुलेटर होना चाहिए। जी हाँ, foundation में कैलकुलेटर अलाउड है और आ, आप accountancy में कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। 11th 12th में आई गेस अलाउड नहीं है, लेकिन CA foundation में कैलकुलेटर अलाउड होता है। और इसी के साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको आपका ब्रेन कैरी करना है, आपको आपका ब्रेन कैरी करना है हर लेक्चर में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, accountancy क्या है। Accountancy it is a process, आपको लिखना है मेरे साथ ही साथ, it is a process of identifying, ठीक है, हम कुछ आइडेंटिफाई करते हैं, मेजर करते हैं, measuring, identifying, measuring and communicating, and communicating economic information. क्या इकोनॉमिक इंफॉर्मेशन, ठीक है, आपको लिखना है साथ ही साथ, to permit informed judgment and decisions by the users. सब ऊपर से गया सर, क्या पढ़ाया आपने बेटा, अभी हम सिर्फ पढ़ना स्टार्ट किए, आप लिखते जाओ, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो accountancy क्या, accountancy is a process of identifying, measuring, communicating economic information to permit informed judgement and decision making by the users. क्या बोला सर, अभी भी नहीं समझा, ठीक है, हौसला रखो, सब समझ में आ। तो accountancy क्या एक प्रोसेस है, हम क्या कर रहे हैं, हम एक बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है। तो बिजनेस में हमारे बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं। तो देखो आ, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, ठीक है, बहुत सारी एक्टिविटीज होती है, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज होती है। तो जैसे कि मैंने रॉ मटेरियल खरीदा, ये क्या होगी, एक एक्टिविटी होगी, ये एक ट्रांजैक्शन हो गया। परचेज एक ट्रांजैक्शन हुआ, मैंने कुछ गुड्स बेचे, सेल्स किया, तो ये क्या हुआ, एक ट्रांजैक्शन हुआ। मैंने मेरे एम्प्लॉय को सैलरी पे की, सैलरी पे किया, मतलब ये क्या हो गया, एक ट्रांजैक्शन हो गया। तो ट्रांजैक्शन मतलब क्या होता है, एक्टिविटी। ट्रांजैक्शन मतलब क्या होता है, एक्टिविटी, जो हम day to day business, business में करते हैं। हम डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते हैं बिजनेस में, तो उन एक्टिविटीज को accountancy की टर्म्स में कहते हैं ट्रांजैक्शंस, ठीक है। मान लो हम बचपन में जब फर्स्ट स्टैंडर्ड में थे, जब हम इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट किए थे, तो हमें पूरे अल्फ़ाबेट्स के मीनिंग पता थे, पूरे वर्ड्स के मीनिंग पता थे क्या? नहीं। लेकिन हमने क्या किया, हमारे टीचर जो भी बता रहे थे हम सुनते गए। A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant. हम पढ़ते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए। पहले हमने अल्फ़ाबेट्स पढ़ी, फिर उन अल्फ़ाबेट्स को, उन अल्फ़ाबेट्स से हमने स्पेलिंग्स बनाई, वर्ड्स बनाए, और उन वर्ड्स से हमने फिर वर्ड से हमने एक स्टेटमेंट, सेंटेंसेस बनाए, सेंटेंसेस से हमने पूरे पैराग्राफ्स बनाए। ठीक उसी तरह my dear friends, accountancy में आपको पहली बार पढ़ रहे हो तो आपको हो सकता है कि कई टर्म्स ऐसे हो जो मैं बोल रहा हूँ आपने इसके पहले कभी सुने नहीं हो। डेटर्स, मैंने कहा डेटर्स, तो आपने इसके पहले लाइफ में कभी डेटर्स नहीं सुना होगा। तो घबराना नहीं है, जैसे जैसे हमारे सेशंस आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको एक एक अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी भी समझते जाएगी। आज का जो सेशन है वो थोड़ा ज़्यादा थेरोटिकल है, एकदम एकदम पोथी पुराण जैसा है, एक बेसिक बेसिक थ्योरी का लेक्चर है। इसके बाद के जो लेक्चर्स होंगे वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होंगे। एक स्टोरी के फॉर्म में हम पूरे accountancy को समझेंगे, accounts की टर्मिनोलॉजी, accounts में क्या वोकेबलरी यूज होती है, ये हम एक स्टोरी के फॉर्म में समझेंगे। ठीक है, तो अकाउंटिंग क्या है? अकाउंटिंग आइडेंटिफाई करता है किसको? ट्रांजैक्शंस को। तो ट्रांजैक्शंस मतलब क्या होता है? कोई भी एक्टिविटी जो हम कर रहे हैं बिजनेस में उसे हम कहते हैं ट्रांजैक्शंस। दूसरे क्या होते हैं? इवेंट्स होते हैं। इवेंट्स मतलब क्या होता है? End result of transaction, end results, end results of transactions. ठीक है, जैसे कि हमने सर साल भर बिजनेस किया, पूरे साल भर हमने बिजनेस किया, एंड में हमें क्या हुआ? प्रॉफिट हुआ। तो ये प्रॉफिट क्या है? एक इवेंट है। प्रॉफिट क्या है? एक इवेंट है। ये क्यों हुआ ये इवेंट? क्योंकि साल भर हमने कुछ एक्टिविटी की, कुछ ट्रांजैक्शंस किए, तो उन ट्रांजैक्शंस का एंड रिजल्ट क्या है? इवेंट। उस ट्रांजैक्शंस का एंड रिजल्ट क्या है? इवेंट। और इवेंट क्या हुआ? हमने प्रॉफिट अर्न किया। ठीक है, तो हमने क्या किया? प्रॉफिट अर्न किया। ये क्या हुआ? एक इवेंट हुआ। तो ट्रांजैक्शंस क्या हुए? सेल्स, परचेस, सैलरी पेमेंट, ये सारी चीजें क्या हो गई? ट्रांजैक्शंस हो गए। इवेंट क्या हो गया? एंड रिजल्ट, मतलब प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, क्लोजिंग स्टॉक है हमारे पास। ठीक है, ये चीजें क्या है? इवेंट्स। घबराना नहीं है, ट्रांजैक्शंस, इवेंट्स हम जब बेसिक टर्मिनोलॉजीज का लेक्चर देखेंगे तब भी हम ये फिर से कवर करेंगे। ये सिर्फ डेफिनेशन में आ रहा है इसलिए मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ। ठीक है, तो ऐसा होता है कि साल भर में हम बहुत सारे ट्रांजैक्शंस करते हैं। ठीक है, हमने साल भर में कई ट्रांजैक्शंस किए, तो हम क्या कर रहे हैं? उन ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। accountancy में हम ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, हम accountancy में इवेंट्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, फिर उसको मेजर कर रहे हैं। ठीक है, अब मैं अगर कहूँ कि हमने सैलरी पे की, हमने रामलाल, हमारा एम्प्लॉय है रामलाल, हमारा एम्प्लॉय है रामलाल, हमने रामलाल को सैलरी पे की। तो क्या हम हमारे बुक्स ऑफ accounts में, हमारे बही खातों में ऐसा लिखेंगे हमने रामलाल को सैलरी पे की? कितनी सैलरी पे की हमें मेजर करना है, हमें अमाउंट लिखनी है। क्या लिखना है? कितनी सैलरी पे की, मेजर सैलरी कितनी, how much salary हमने पे की है ना, हमने कितनी सैलरी पे की। मतलब हम ट्रांजैक्शंस आइडेंटिफाई करेंगे, हम इवेंट्स आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन उनको फाइनेंस के टर्म्स में, फाइनेंस के टर्म्स में हम उसे मेजर करेंगे, हम उसे फाइनेंस के टर्म्स में मेजर करेंगे। साहब ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, साहब ये सिर्फ विटामिन एम की भाषा जानता है, साहब ये सिर्फ पैसों की भाषा जानता है। तो जितने भी ट्रांजैक्शंस है, जितने भी इवेंट्स है, जितनी भी एक्टिविटीज है, सबको हम कैसे रिकॉर्ड करेंगे? फाइनेंस के टर्म्स में, पैसों की टर्म्स में हम रिकॉर्ड करेंगे, है ना। तो कई ट्रांजैक्शंस, कई इवेंट्स ऐसे हो सकते हैं जो फाइनेंस के टर्म्स में नहीं है। जैसे कि हम कर रहे हैं बिजनेस, रामलाल ने हमसे छुट्टी मांगी। रामलाल ने कहा सर मौसम बड़ा सुहाना है, मैं महाबलेश्वर होके आता हूं, मुझे छुट्टी चाहिए। तो क्या हम इसे लिखेंगे क्या रामलाल ने छुट्टी ली? नहीं। पैसों के टर्म्स में क्या आएगा कि उसकी उतनी सैलरी कम जाएँगी, लेकिन हम हमारे बुक्स में कहीं लिखेंगे क्या कि रामलाल ने छुट्टी ली? नहीं। अब मैं कहता हूं कि सर हमारे जो एम्प्लॉय है रामलाल, वो काफ़ी बुद्धिमान है, काफ़ी होशियार है, तो इससे मैं कहीं बुक्स में लिखूंगा क्या? नहीं, कहीं नहीं लिखूंगा। तो सर आप ऐसा कहना चाहते हो कि बुक्स ऑफ अकाउंट में सिर्फ हम फिनेंशियल टर्म्स में ही बात करेंगे? यस, हम सिर्फ वही ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करेंगे, सिर्फ वही इवेंट्स को रिकॉर्ड करेंगे जो हम मनी के फॉर्म्स में मेजर कर सकते हैं। ये हम देखेंगे फोर्थ फिफ्थ लेक्चर में। अकाउंटिंग प्रिंसिपल में एक होगा मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल। जैसे कि हम मैथ्स पढ़ते थे तो मैथ्स में हम, अ, रूल्स पढ़ते थे, प्लस मतलब क्या होता है, addition, subtraction, uh, division, multiplication, BODMAS rule, ये कुछ रूल्स होते थे। ठीक उसी तरह हमारे accounts में भी अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स होते हैं, वो हम धीरे-धीरे समझेंगे। एक उसमें का प्रिंसिपल है मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल, जो कि ये कहता है कि सिर्फ पैसों के टर्म्स में रिकॉर्ड करना है। अभी हम इस पे ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, जब हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल का लेक्चर देखेंगे तब हम उसे डिटेल में, बहुत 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 डिटेल में पढ़ेंगे। My dear friends, आप accounts के भीष्म पितामह बनने वाले हो, आप accountancy के गुरु बनने वाले हो, आपका accounts में कोई हाथ नहीं पकड़ सकता। इतने डेप्थ में, इतने अच्छे से हम accounts पढ़ने वाले हैं। ठीक है, हम सब कुछ कोरिलेट करने वाले, डे वन को जो पढ़ा वो डे लास्ट को भी पढ़ेंगे, हम कोरिलेट करते जाएंगे। ठीक है, तो हम सिर्फ फाइनेंस के टर्म्स में रिकॉर्ड करेंगे, तो हम मेजर करेंगे। ठीक है, फिर <clears throat> हमने क्या किया, हमने आइडेंटिफाई किया, हमने आइडेंटिफाई किया ट्रांजैक्शंस को, ठीक है, हमने अलग-अलग ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई किया। उसके बाद में हम ट्रांजैक्शंस को क्या कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, क्वांटिफाई कर रहे हैं, मेजरमेंट, हम ट्रांजैक्शंस को मेजर कर रहे हैं, क्वांटिफाई कर रहे हैं। उसके बाद हम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे, हम ट्रांजैक्शंस को, ट्रांजैक्शंस को हमारे बुक्स ऑफ accounts में रिकॉर्ड करेंगे। सर रिकॉर्ड क्यों करने का है, याद रख लेते हैं ना, काय को पेन पेंसिल का खर्चा बढ़ाने का है साहब, काय को अकाउंटेंट को सैलरी देने की है साहब, हम याद रख लेंगे ना, रिकॉर्ड नहीं करेंगे सर। अच्छा जरा मुझे ये बताओ, अगर हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे तो क्या ऐसा हो सकता है कि हम कोई ट्रांजैक्शंस भूल जाए? भैया जी, भैया जी, भैया जी, हम क्या कर रहे हैं, हम बिजनेस कर रहे हैं, तो हम कोई एक एक्टिविटी कर रहे हैं क्या? नहीं, हम रोज परचेज कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, खर्चे कर रहे हैं, सैलरी पे कर रहे हैं, अ, रद्दी बेच रहे हैं, स्क्रैप बेच रहे हैं, किसी को उधारी में माल बेच रहे हैं, बहुत सारे बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं। तो क्या आपको ये ऐसा लगता है कि इतने सारे ट्रांजेक्शन्स हम याद रख पाएंगे? इतने सारे ट्रांजेक्शन्स हम याद रख पाएंगे, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं, हम भूल सकते हैं। इसीलिए हमने पढ़ा था बचपन में, short pencil is better than long memory. हमने बचपन में पढ़ा था शॉर्ट पेंसिल या short pen is better than long memory. तो इसका मतलब है हमने लिख के रखना चाहिए, अगर हम भूल जाएंगे तो वो तो भूल ही गए ना। अब हमने किसी को उधारी पे माल बेचा है वन लाख रुपीस का, हमने किसी को क्रेडिट पे गुड्स सेल किए वन लाख के, अब हमें याद ही नहीं है कि हमने किसको कितना माल बेचा है, है ना। तो ये तो गलत बात होगी ना, सामने वाला थोड़ी हमें पैसा ला के देगा, हमें तो याद रखना होगा कि हमने किसे कितना माल बेचा है, कितना किससे पैसा लेना है, ये तो हमें ही याद रखना है ना। तो रिकॉर्डिंग, हम ट्रांजेक्शन्स को बुक्स ऑफ accounts में रिकॉर्ड करेंगे। रिकॉर्ड करने के बाद में हम उसे क्लासीफाई करेंगे, हम उसे क्लासीफाई करेंगे। देखो ट्रांजेक्शन्स कैसे हो रहे हैं, बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं, सेल्स हो रहा है, परचेज हो रहा है, इन्वेस्टमेंट हो रहा है, डेप्रीसिएशन चार्ज कर रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं, स्क्रैप बेच रहे हैं, तो बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं। तो हम जब रिकॉर्ड करते हैं तो हम तो क्रोनिक, क्रोनोलॉजिकली डेट वाइज हम रिकॉर्ड करते जा रहे हैं जर्नल बुक में। जर्नल क्या होता है, जर्नल क्या होता है हम आगे समझेंगे, ठीक है। तो डरना नहीं है, बने रहना है। तो क्लासीफाई, तो हमें क्या करना है, हम सिर्फ रिकॉर्ड करते जा रहे हैं तो ये तो कुछ काम ही नहीं आएगा। हम इन्फॉर्म, हमें कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हमें चिंटू से कितना पैसा लेना है, हमने मोंटू को कितना माल बेचा है, हमने सुभाष से कितना माल परचेस किया था। ये सारी चीज़ें हमारे पास लिखी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हमारे पास लिखी होनी चाहिए। बट ये सब तो हम लिख रहे हैं, लेकिन अगर मेरे पास कल चिंटू आ गया, चिंटू बोला अरे साहब अपनी तो लॉटरी लगी है, तुम्हारा जितना भी पुराना अगला पिछला हिसाब है सब ले लो, तो हम बोलेंगे अरे वाह आज सूरज कहाँ से निकला, आज सूर्य कोनी कड़े, आज सुभाष इतने साल से जिसने मेरा पैसा नहीं दिया, उधारी पे माल लेके जाता है ये, आज वो पैसा देने आया है। तो हम बोलेंगे रुक मैं बताता हूँ। तो क्या सिर्फ हम पन्ने पलटाते रह जाएंगे क्या? अब सुभाष हफ्ते में एक बार माल लेके जा रहा है तो हमें तो कितने पन्ने पलटाना होगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस इंफॉर्मेशन को क्लासीफाई करेंगे, हम अलग अलग accounts बनाएंगे, हम लेजर accounts बनाएंगे, सुभाष का अलग, सोनू का अलग, मोनू का अलग, टोनू का अलग, चिंटू का अलग, चिंटी का अलग, सेल्स का अलग, परचेस का अलग, सैलरी का अलग, एक्सपेंसेस का अलग, रेंट का अलग, इलेक्ट्रिसिटी का अलग, ऐसे अलग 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 हम accounts बनाएंगे, क्लासीफाई करेंगे। जो रेंट का खर्चा है वो रेंट की बुक में लिखेंगे, जो इलेक्ट्रिक का खर्चा है वो इलेक्ट्रिक की बुक में लिखेंगे, जो इंटरेस्ट का खर्चा है वो इंटरेस्ट के लेजर में लिखेंगे। अब लेजर, लेजर क्या होता है ये हम आगे के सेशंस में हमें सब समझ में आएगा, ठीक है। तो आपको बस इतना समझना है कि हम accountancy में क्लासीफाई भी करते हैं ट्रांजैक्शंस को, अलग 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 वेराइटी में क्लासीफाई करते हैं हम ट्रांजैक्शंस को। इसके बाद हम समराइज करते हैं, हम समराइज करते हैं। अब जैसे सोनू साल भर में पच्चीसों बार हमसे ट्रांजैक्शन किया है, तो इसको हम एंड में समराइज कर देंगे कि हमने सोनू को इतना गुड सेल किया है, इतना पैसा आया है, इतना पैसा आना बचा है। तो हम ट्रांजैक्शंस को क्या करेंगे, समराइज करेंगे। कैसे? हम ट्रायल बैलेंस बनाएंगे। ओ सर अभी तो हमने ट्रायल अभी तो हम कुछ समझ रहे थे, उतने में आप ट्रायल बैलेंस बोल दिए सर, ट्रायल बैलेंस क्या होता है? तो फिर से मैं यही कहूँगा, दिल थाम के बैठो, आगे वाले सेशंस में आपको ट्रायल बैलेंस क्या होता है सब समझेगा। तो हम समराइज करते हैं, हम एक ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाते हैं, हम बैलेंस शीट बनाते हैं। तो ये क्या होता है, समराइज का प्रोसेस होता है। फिर ये बनने के बाद हम क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं, एनालिसिस करते हैं। हम एनालिसिस करते हैं कि हमारे कितना प्रॉफिट हुआ, हमें कितना मुनाफा हुआ, कितनी नफा झाला है, कितनी तोटा झाला है, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, कौन से प्रोडक्ट में कितना प्रॉफिट हुआ। भैया हम पेन भी बेचते हैं, हम पेंसिल भी बेचते हैं, हम पेन भी बेचते हैं, पेंसिल भी बेचते हैं, तो हमें प्रॉफिट पेन में ज़्यादा हुआ या पेंसिल में ज़्यादा हुआ, ये हम एनालाइज करेंगे। उसके बाद हम करेंगे इंटरप्रिटेशन, उसके बाद हम करेंगे इंटरप्रिटेशन। इंटरप्रिटेशन मतलब हम एनालिसिस के भी ऊपर करेंगे, प्रॉफिट हुआ तो कौन से प्रोडक्ट में कितना हुआ, कितना परसेंट किस में प्रॉफिट है, पेन में टेन परसेंट प्रॉफिट मार्जिन है, पेंसिल में फिफ्टीन है, तो हम ज़्यादा क्या बेचेंगे, फिफ्टीन वाला। तो इन सब चीज़ों को हम इंटरप्रेट करेंगे, एंड रिजल्ट पे आएंगे और उसके बाद सबसे एंड में हम करेंगे कम्युनिकेशन, कम्युनिकेट मतलब जो हमने बुक्स ऑफ accounts मेंटेन किए, जो accounts किए वो हम कम्युनिकेट करेंगे किसे, फाइनेंशियल यूजर्स को, जो लोग हमारी बुक्स ऑफ accounts यूज़ करते हैं उनको। तो कौन लोग यूज़ करते हैं, अभी हमारे यहाँ पे लिखा है इंटरनल यूजर्स होते हैं, एक्सटर्नल यूजर्स होते हैं, तो ये अभी हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ठीक है, आपको ये लिखना है, एक बार आप लिख लो, डेफिनेशन लिख लो और ये थोड़ा रफ में स्क्रिबल कर लो, लिख लो थोड़ा ट्रांजैक्शन क्या है, इवेंट्स क्या है, एग्जाम्पल्स लिख लो। डेफिनेशन लिखनी है, एक रजिस्टर हमको मेंटेन करना है, एक रजिस्टर बनाना है, रजिस्टर में हमें सब कुछ लिखते चले जाना है, ठीक है। प्रोसेस, ये क्या थी, accountancy की प्रोसेस थी। हो गया डेफिनेशन लिख के, डेफिनेशन लिख लो फटाफट, जल्दी जल्दी। बहुत मजा आने, बहुत मजा आने वाला है ये सब्जेक्ट में। accountancy, accountancy पूरे कॉमर्स स्ट्रीम का बेसिस है, basics है। accountancy पे ही पूरा कॉमर्स स्ट्रीम डिपेंडेंट है। चार्टर्ड अकाउंटेंट, चार्टर्ड अकाउंटेंट नाम में ही accounts है, तो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये। लिखो आगे, ट्रांजैक्शंस क्या है, इवेंट्स क्या है, इसकी और डिटेल में ट्रांजैक्शन इवेंट्स आगे के टॉपिक्स में आएगा तो वो डिटेल में और लिख पाऊंगा मैं, अभी रफ में लिख लो आप बस, ठीक है। प्रोसेस लिख लो, identify, number two measurement, number three recording, fourth classifying, fifth summarising, First identify, second measurement, third recording, fourth classifying, fifth summarising, sixth analysing, next interpretation, interpretation और उसके बाद कम्युनिकेशन। ठीक है, हो गया लिख के एक बार सभी का, सभी का लिख के हो गया है। चलो ठीक है, एक बार टेक्स्ट में से देख लेते हैं। ये एग्जाम्पल आपको पढ़ना है, इंटरेस्टिंग है, एग्जाम्पल्स पढ़ोगे तो आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। ठीक है, एक बार टेक्स्ट में से देख ले। मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग, तो accounting is the art of recording, record करना है ट्रांजैक्शंस को, classifying and summarising in a significant manner and in terms of money. सिर्फ पैसों की भाषा, जो सिर्फ पैसों के टर्म्स में ट्रांजैक्शंस हैं उनको रिकॉर्ड करना है। जैसे कि हमारा कोई एम्प्लॉय है, उसकी डेथ हो गई, हमारे एम्प्लॉय की डेथ हो गई, तो इसमें कहीं पैसा इन्वॉल्व है क्या? नहीं, तो हम नहीं लिखेंगे। ऐसे ट्रांजैक्शंस, ऐसे इवेंट्स जिसमें पैसा इन्वॉल्व है, मनी इन्वॉल्व है, सिर्फ वही रिकॉर्ड करेंगे, which are in part at least of a financial character and interpreting the result. आखिरी में जो रिजल्ट आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है, लॉस आ रहा है, जो भी आ रहा है, उसको लास्ट में हम इंटरप्रेट करेंगे। ठीक है, अगली डेफिनेशन बोलती है identifying, identifying, measuring, communicating economic information to permit inform judgement and decision by the users. ठीक है, तो सिंपल है। The procedural aspect of accounting, accounting में प्रोसीजर क्या है? दो प्रोसीजर है। एक तो हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को जनरेट करते हैं। कौन सी इंफॉर्मेशन? Financial information. हाँ, हम इंफॉर्मेशन जनरेट कर रहे हैं। कौन सी इंफॉर्मेशन? फिनेंशियल इंफॉर्मेशन हम जनरेट करते हैं और उसको यूज करते हैं। हम इंफॉर्मेशन जनरेट करते हैं और उसको यूज करते हैं। जैसे कि हमने बुक्स ऑफ accounts बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाया, बैलेंस शीट बनाया, ये सब हमने बनाया। अब ये क्या हुआ, इसका मतलब हमने इंफॉर्मेशन जनरेट की। अब हम हमारे बुक्स ऑफ accounts को देख के उसको यूज करेंगे। ये डिटेल में अभी आगे है यूजर्स, ये देखो आगे हमारा फ्लो चार्ट बना है यूजर्स, उसको यूजर्स कौन है, कैसे यूज करेंगे, ये सब अभी हम इसी सेशन में समझने वाले हैं। ठीक है, अब देखते हैं जनरेटिंग फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, इसी को हम कहेंगे प्रोसेस। अकाउंटिंग की प्रोसेस क्या है? तो पहला है आइडेंटिफिकेशन। हम ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई करें। It involves observing activities and selecting those events that are considered of financial character. हम बहुत सारे ट्रांजैक्शंस करते हैं और बहुत सारे इवेंट्स होते हैं हमारे बिजनेस में, तो क्या हम हर एक ट्रांजैक्शन, हर एक इवेंट को रिकॉर्ड करते हैं क्या? नहीं, हम सिर्फ ऐसे ट्रांजैक्शन, ऐसे इवेंट्स को रिकॉर्ड करते हैं जो कैसे होते हैं, फिनेंशियल कैरेक्टर के होते हैं। कौन से कैरेक्टर के होते हैं? फिनेंशियल कैरेक्टर के। जैसे कि the value of human resource, changes in managerial policies और appointment of personnel are important. <coughs> हमारे जो एम्प्लॉयज़ है उनकी भी कोई कीमत है, हमारी जो ऑर्गेनाइजेशंस की पॉलिसीज है वो भी वैल्यूएबल है, लेकिन इनको हम बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये फिनेंशियल कैरेक्टर के नहीं है, ये फिनेंशियल कैरेक्टर के नहीं है। उसी तरह हमने सेल किया, हमने परचेज किया, तो इसमें क्या है, पैसा इन्वॉल्व है, इसमें कैश है या क्रेडिट है, ये पैसा इन्वॉल्व है, तो इसको क्या करेंगे हम, रिकॉर्ड करेंगे। तो हम पहले ट्रांजेक्शन्स आइडेंटिफाई करते हैं, हम ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं और रिकॉर्ड कौन से ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स करते हैं जिसमें पैसा इन्वॉल्व है, जो फिनेंस के टर्म्स में, जो फिनेंस के टर्म्स में अगर फाइनेंस है, जहाँ पे मनी है, जहाँ मनी है वहाँ खुशी है, जहाँ मनी है फिनेंशियल टर्म्स है, जहाँ विटामिन एम है, वही ट्रांजेक्शन्स को हम रिकॉर्ड करते हैं। हम आइडेंटिफाई करते थे कि क्या आइडेंटिफाई करते कि कौन सा इवेंट, कौन सा ट्रांजेक्शन बिजनेस से रिलेटेड है और बिजनेस से रिलेटेड नहीं है। जो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है उसको तो भूल ही जाओ, जो बिजनेस से रिलेटेड है उसमें फर्दर दो क्लासिफिकेशन आता है, देखते हैं उसमें फाइनेंस इन्वॉल्व है क्या या फाइनेंस इन्वॉल्व नहीं है। अगर फाइनेंस इन्वॉल्व है तो ही हम उसको रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। अब फाइनेंस इन्वॉल्व है लेकिन कितना इन्वॉल्व है, मेजर, हमने सैलरी पे की लेकिन कितनी पे की उसको हमको क्वांटिफाई करना है, उसको हमको मेजर करना है। तो सेकेंड स्टेज है measurement. It means quantification of business transaction, quantification of business transactions. Business के जो ट्रांजेक्शन है उसको मेजर करना है। कौन से टर्म्स में? फाइनेंशियल टर्म्स में। ऑब्वियस सी बात है, हमारी करेंसी क्या है, हम मनी के टर्म्स में एक्सचेंज करते हैं तो फाइनेंशियल टर्म्स में, ठीक है। काय में? रुपीज में। करेंसी क्या है इंडिया की? रुपीज, पैसा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। If an event, if an event cannot be quantified, cannot be quantified in monetary terms, it is not considered for recording in financial accounts. अगर ऐसा कोई ट्रांजैक्शन है, ऐसा कोई इवेंट है जो हम क्वांटिफाई नहीं कर सकते, जिसे हम मेजर नहीं कर सकते, जिसे हम पैसों की परिभाषा में बता नहीं सकते, उसे हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे, ठीक है। That is why important items like appo-, appointment of a new managing director, signing of contracts or changes in personnel are not shown in the books of accounts. हमारे मैनेजर की डेथ हो गई, हमारे मैनेजर चलते रहे, चलता रहा वो, डेथ हो गई हमारे मैनेजर की, तो ये कहीं लिखेंगे क्या? नहीं लिखेंगे, क्योंकि पैसों की टर्म्स में हम इसे मेजर नहीं कर सकते सर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट था, इसे हाईलाइट करना है आपको। वैसे मैंने ब्लू में हाईलाइट कर रखा है, लेकिन फिर भी आप आपके बुक्स में जैसे भी मार्किंग करना है आप कर सकते हो। इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये।
ठीक है, आगे देखेंगे रिकॉर्डिंग। बाद में हमने पहले आइडेंटिफाई किया, फिर मेजर किया, फिर उसको बुक्स में लिखेंगे, उसको बुक्स में लिखेंगे, फिनेंशियल टर्म्स में हम बुक्स में लिखेंगे। Are recorded in the books of accounts in monetary terms and in chronological order. पैसों की टर्म्स में हम उसे लिखेंगे, कैसे डेट वाइज लिखते जाएँगे ट्रांजेक्शन्स को। बाद में ट्रांजेक्शन्स को हम क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे। सिस्टमेटिक एनालिसिस करने के लिए हम ट्रांजेक्शन्स को क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे। सिस्टमेटिक एनालिसिस करने के लिए हम ट्रांजेक्शन्स को, इवेंट्स को एनालाइज करेंगे, ठीक है। मतलब एक ग्रुप ऑफ ट्रांजेक्शन होगा, ठीक है। जैसे कि, अ, लेजर हम बनाएंगे, लेजर जैसे कि सोनू का अकाउंट बनेगा, मोनू का अकाउंट बनेगा, ठीक है, सेल्स अकाउंट बनेगा, परचेज अकाउंट बनेगा। तो सेल्स अकाउंट में क्या होगा, साल भर में हमने जितना भी सेल्स किया है सब सेल्स अकाउंट में दिख जाएगा। परचेज अकाउंट में साल भर में हमने जितना भी परचेज किया है सब यहाँ दिख जाएगा। मशीनरी अकाउंट, साल भर में हमने मशीनरी खरीदी, बेची, उसमें रिपेयर किया, मेंटेनेंस किया, वो सब हमें मशीनरी अकाउंट में दिख जाएगा। सोनू का अकाउंट, सोनू से हमने कितने पैसे लिए, दिए, माल खरीदा, बेचा, सब उसमें दिख जाएगा। तो ये क्या कर रहे हैं हम, क्लासीफाई कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, लेजर बना रहे हैं। लेजर हमारा सेकंड टॉपिक है, हम देखेंगे लेजर कैसे बनाना है, क्या होता है, सब डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्लासीफाई कर रहे हैं। उसके बाद में हम करेंगे समराइज। समराइज कैसे, साल भर में, अ, हम एक ट्रायल बैलेंस बनाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे, कैश फ्लो स्टेटमेंट। तो ये क्या होता है, जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस, कितना सेल्स किया, कितना परचेज किया, कितनी इनकम हुई, कितना एक्सपेंडिचर हुआ, नेट आखिरी में कितना प्रॉफिट हुआ। इस प्रोसेस को हम कहते हैं क्लासीफाइंग, अपना समराइजिंग, ठीक है। ये हम डिटेल में समझेंगे, ये पूरी accounts की प्रोसेस है। अभी तो सिर्फ डे वन है, सिर्फ हम इसकी टर्म समझ रहे हैं, प्रोसेस क्या होती है वो एक प्रोसेस समझ रहे हैं बस। बाद में एनालाइज करेंगे हम कि भाई साल भर हमने जो भी ट्रांजेक्शन किए, जो भी इवेंट हुआ, इसके वजह से हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, एनालाइज करेंगे। उसके बाद हम इंटरप्रेट करेंगे कि प्रॉफिट हुआ तो कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ, कौन से प्रोडक्ट में कितना प्रॉफिट हुआ, कौन से प्रोडक्ट में कितना लॉस हुआ, हमारा सैलरी कितना जा रहा है टोटल, ठीक है, कौन सा खर्चा हमारा लिमिट के बाहर हो रहा है, कौन सा खर्चा लिमिट के अंदर हो रहा है, कौन से प्रोडक्ट में लॉस हुआ, कौन से प्रोडक्ट में प्रॉफिट हुआ, ये सारी चीज़ें हम इंटरप्रेट करेंगे। ये आपको थ्योरी पढ़नी है एक बार, एक बार आपको ये थ्योरी पढ़नी है पूरी, आपको ये नोट्स मिल जाएंगी। फिर भी मैं एक दो मिनट देता हूँ, आप थोड़ा फास्ट फास्ट में पढ़ लो।
थोड़ा फास्ट फास्ट पढ़ लो इसमें एक बार, ये आपको आई गेस नोट्स मिल जाएगी जल्दी, तो आप नोट्स में से पढ़ लेना इसे एक बार। बाद में हम क्या करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे। हम जो इंफॉर्मेशन जनरेट हुई है, जो बुक्स ऑफ accounts बनाए हमने, इसे कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। किसे कम्युनिकेट करेंगे, internal and external users. Internal and external users होते हैं हमारे बुक्स ऑफ accounts के, उन्हें कम्युनिकेट करेंगे। आगे देखते हैं कौन है वो। The accounting information system should be designed in such a way that the right information is communicated to the right person at the right time. जो इंफॉर्मेशन हम कम्युनिकेट कर रहे हैं वो राइट पर्सन को राइट समय राइट टाइम पे मिलनी चाहिए। राइट इंफॉर्मेशन राइट पर्सन को राइट टाइम पे मिलनी चाहिए, ठीक है। तो उसे हम कम्युनिकेट कर रहे हैं। कैसे कम्युनिकेट करेंगे, हम रिपोर्ट्स बनाएंगे, daily, weekly, monthly, quarterly basis पे रिपोर्ट्स बनाएंगे, एनुअल बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएंगे, ये हम कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। तो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे होने चाहिए, बरोबर होने चाहिए। जैसे कि मान लो हमारा सिटी होता है, सिटी के बाहर में चेक पोस्ट होते हैं, पुलिस के चेक पोस्ट होते हैं, और वहाँ पे क्या होता है, वॉकी टॉकी लगी होती है। क्या होता है, वॉकी टॉकी लगी होती है। तो वॉकी सिटी में एक बैंक में चोरी हुई, बैंक में चोरी करके जो चोर लोग थे वो रेड कलर की जीप में जा रहे थे। तो सडनली वॉकी टॉकी पे मैसेज आया, अभी एक लाल कलर की जीप जाने वाली है, उसे रोको मत, जाने दो। वॉकी टॉकी पे मैसेज बज-, बजा, रोको मत जाने दो। वॉकी टॉकी पे मैसेज आया, रोको मत जाने दो। इसका मतलब डू नॉट स्टॉप, जाने दो। इसका मतलब हुआ do not stop, let it go, है ना। ऐसा जिसने सुना, जो चेक पोस्ट पे था, चेक पोस्ट पे जिसने सुना उसने ऐसा इंटरप्रेट किया, रोको मत जाने दो, मतलब do not stop, let it go. लेकिन जिसने मैसेज भेजा उसका मैसेज क्या था, रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, ठीक है। जिसने मैसेज सुना उसने क्या इंटरप्रेट किया, रोको मत मतलब रुकाओ मत, जाने दो। लेकिन मैसेज भेजा जिसने उसका इंटर, उसका प-, पर्पस क्या था, रोको, stop, do not let, uh, do no, uh, do not allow them to go, रोकना है, जाने नहीं देना है। तो देखो सारे वर्ड्स वही है, सारे वर्ड्स वही है, लेकिन इंटरप्रिटेशन तो पूरा अलग हो गया। तो हमें accountancy इतने अच्छे वे में करना है कि जो accounts हमारी बुक्स यूज़ कर रहा है, जो accountancy यूज़ कर रहा है, उसका इंटरप्रिटेशन एकदम सही हो। जो अकाउंटेंट बताना चाहता है वही यूज़र तक मैसेज पहुंचना चाहिए। जो अकाउंटेंट जो मैसेज कन्वे करना चाहता है वही मैसेज यूज़र्स तक पहुंचना चाहिए। तो हमने हमारी accountancy कुछ इस तरह से, अ, मेंटेन करनी चाहिए। तो यूज़र्स कौन होते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल यूज़र्स कौन होते हैं?
Users need financial information in order to make important decisions. These users can be divided into two broad categories, internal users and external users. तो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, हमारे बुक्स ऑफ accounts के दो तरह के यूजर्स हैं, एक होते हैं इंटरनल यूजर्स और एक होते हैं एक्सटर्नल यूजर्स। तो इंटरनल यूजर्स वो होते हैं जो हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के अन-, हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के, हमारे फर्म के, हमारे एंटिटी के अंदर के लोग हैं। और एक्सटर्नल मतलब जो बाहर के लोग हैं। अंदर के लोग मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, फाइनेंशियल ऑफिसर होता है, वाइस प्रेसिडेंट होता है, यूनिट के मैनेजर होते हैं, प्लांट मैनेजर होते हैं, स्टोर मैनेजर होते हैं, लाइन सुपरवाइजर्स होते हैं। ये सारे लोग कौन है? हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर के हैं। तो इन्हें क्या होता है, इन्हें भी डेटा लगता है। जैसे कि वाइस प्रेसिडेंट, उसे क्या, उसे पता होना चाहिए कि कितना सेल्स हुआ, कितना परचेज हुआ। स्टोर्स मैनेजर, उसे पता होना चाहिए कि हमने कौन सा प्रोडक्ट, कितना रॉ मटेरियल खरीदा है, हमारे पास अभी इन हैंड कितना रॉ मटेरियल है, क्या रेट का है, हमने कहाँ से खरीदा है, कौन से कौन से डिपार्टमेंट को इशू किया है। ये सारी बातें किसे पता होनी चाहिए? स्टोर्स मैनेजर को। तो ये कैसे पता होगी? जब हम हमारे books of accounts properly maintain करेंगे। हमने रॉ मटेरियल खरीदा, कहाँ से खरीदा, कब खरीदा, कितना खरीदा, कितने रेट में खरीदा, ये सारी इंफॉर्मेशन किसे होनी चाहिए? स्टोर्स मैनेजर को। स्टोर्स मैनेजर ने किसे किसे इशू किया, डिपार्टमेंट ए को दिया, डिपार्टमेंट बी को दिया, डिपार्टमेंट सी को दिया। जो हमने मटेरियल खरीदा था किसने किसने कितना कितना यूज़ किया, ये किसे पता होना चाहिए? हमारे मैनेजर्स को पता होना चाहिए। तो हमारे स्टोर्स मैनेजर को पता होना चाहिए, तो उन्होंने वैसी बुक्स ऑफ accounts मेंटेन करनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारे थे हमारे इंटरनल यूजर्स। एक्सटर्नल यूजर्स में कौन आते हैं? इन्वेस्टर्स। इन्वेस्टर्स कौन होते हैं? आप में जो रिलायंस इंडस्ट्रीज में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, शेयर्स खरीद रहे हैं, है ना। तो हम कोई भी कंपनी में इन्वेस्ट कर देते हैं, क्या है, हम किंगफिशर में इन्वेस्टमेंट करेंगे कि जियो में इन्वेस्ट करेंगे? ऑब्वियसली सर जियो में इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि वो ग्रोथ पे है। ये हमें कैसे पता चलेगी? साहब उसके बुक्स ऑफ accounts बताते हैं, साहब क्या प्रॉफिट है, क्या ग्रोथ कर रहा है साहब। तो ये कैसे पता चलता है? बुक्स ऑफ अकाउंट से, हमारे फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से। तो इन्वेस्टर्स को, अ, यूज होता है। क्रेडिटर्स, हम किसी से लोन लेने जाते हैं, बैंक से लोन लेने जाते हैं, तो बैंक हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स देखता है, इनकम टैक्स रिटर्न देखता है। अगर हमारा प्रॉफिट है, हमारे accounts अच्छे से मेंटेन है, अच्छा प्रॉफिट कमाते हैं, तभी हमें लोन मिलेगा। मुकेश भाई अगर लोन लेने गए तो लोन मिलेगा क्या? ऑब्वियसली मिलेगा। विज्जू भाऊ, विज्जू भाऊ माल्या अगर लोन लेने गए तो उन्हें लोन मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि उनकी बुक्स में सीधा सीधा दिखा रहा है कि इन्होंने तो हजारों करोड़ों रुपया अभी तक इनके एम्प्लॉयज़ को ही नहीं दिया है, है ना, तो इन्हें लोन नहीं मिलेगा। टैक्स अथॉरिटीज, इनकम टैक्स काय पे लगता है? हमारे प्रॉफिट पे लगता है। तो हम क्या करेंगे, प्रॉफिट कम बताएंगे, फिर प्रॉफिट कम होगा तो टैक्स कम लगेगा, है ना।
तो इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ भी हमारे बुक्स ऑफ accounts देखती है। क्यों? क्योंकि कहीं हमने हमारा प्रॉफिट कम तो नहीं बताया है। अगर हमने हमारा प्रॉफिट कम बताया है तो उन्हें टैक्स कम मिलेगा, इसलिए वो लोग भी हमारे बुक्स ऑफ accounts देखते हैं। इसलिए वो लोग, तो हमें हमारी इनकम टैक्स, हमारी जो accountancy कर रहे हैं, हमें इनकम टैक्स एक्ट 1961 को ध्यान में रखते हुए भी करना है। कंपनीज, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज से भी, लेबर यूनियन, स्टॉक एक्सचेंज, जो बड़ी कंपनी होती है उनकी बुक्स तो कंपनीज, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज होता है जो कंपनीज का पूरा डिटेल रखता है, एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होती है। लेबर यूनियंस होते हैं, लेबर यूनियन जैसे कि लेबर यूनियन ये क्या है, एक्सटर्नल एजेंसी है, लेकिन हम क्या करते हैं कई बार हमारे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें जो सैलरी पे करते हैं ना उसमें हम बोनस पे करते हैं। कैसे? जिसने जितना पैसा कमा के दिया, जिसने जितना अच्छा काम किया उसको उतना इंसेंटिव्स। तो ये सारी डिटेल्स कहाँ से पता चलेगी किसने अच्छा काम किया? हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट से, ठीक है। तो ये था यूजर्स, ये थे हमारे यूजर्स, किसके? हमारे बुक्स ऑफ accounts के यूजर्स थे, ये हमारे फिनेंशियल इंफॉर्मेशन के यूजर्स थे। तो कितने तरह के यूजर्स थे? दो तरह के, एक इंटरनल यूजर्स और एक एक्सटर्नल यूजर्स, ठीक है। सो दिस वाज ऑल एकदम बेसिक फंडामेंटल्स थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क था किसका? हमारे accountancy का। हमने आज देखा accountancy कैसा सब्जेक्ट है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, लेकिन प्रैक्टिकल के पहले हमें उसकी थ्योरी भी समझना है। तो accountancy की प्रोसेस हमने देखी। प्रोसेस में क्या था, हमने पहले ट्रांजेक्शन्स को, इवेंट्स को आइडेंटिफाई किया, फिर उसको मनी के टर्म्स में मेजर किया, बाद में हमने उसे बुक्स में रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करने के बाद में उसको हमने अलग अलग हेड में क्लासिफिकेशन किया, बाद में हमने उसकी समरी बनाई, समरी बना के हमने एनालाइज किया, फिर कुछ इंटरप्रेट किया और फिर बाद में हमने उसके एंड यूजर्स को कम्युनिकेट किया, ठीक है। So this was basics of accountancy, ठीक है। आपको इसमें से कुछ लिखना है तो एक बार लिख लो आप, कुछ लिखना है इसमें से, कुछ लिखना है, ये जो मैंने लिखवाया है ये किसी का रह गया है तो एक बार दिखा दो, <coughs> लिख लीजिए जल्दी जल्दी।